Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने certificate physical and human geography GC Leong के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे। चैप्टर 9 में हम लोग हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने इस चैप्टर को स्टार्ट किया है जो कि Lakes के ऊपर है, यानी कि तालाब के ऊपर है। पार्ट 2 को लेकर आज हम इस चैप्टर के बारे में बात करेंगे, इस टॉपिक का, Lakes को लेकर। और अभी तक हमने काफ़ी सारे सारे टाइप्स के Lakes के बारे में जो है वो डिस्कशन कर लिया है, ठीक है, कि जैसे ग्लेशिएशन से Lakes कैसे बनते हैं, हमारे इरोजन अगर एक्टिविटीज़ होती है तो उससे Lakes कैसे बनते हैं, इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस की है। आज एक दो पार्ट हमें और बात करनी है कि Lakes जो है वो डिपोजिशन से कैसे बनेंगे और बाकी ह्यूमन एक्टिविटीज़ से और biological activities से भी कैसे Lakes बनते हैं, और बाकी ह्यूमन का और Lakes का एक रिलेशन क्या हो सकता है या किस तरीके से हम कहें कि Lakes हमारे लिए सिग्निफिकेंट है, वो हम बात जो है आज के लेक्चर में करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फायदा है वो सभी लोगों को मिल सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोगों को कंसेप्ट पसंद आ रहा है, अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हमारी तरफ से जब भी कोई वीडियो पोस्ट हो तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए आज हम बात करने वाले हैं Lakes Formed by deposition से। ठीक है, डिपोजिशन कैसे होगा कि रिवर्स अपने साथ जो सेडिमेंट वगैरह लेके आएगी उसको वो डिपॉजिट करेगी कहीं पर, मतलब in the of course in the lower course, है ना, तो वहां पर कुछ इस तरीके के Lakes वगैरह बनते हैं। देखते हैं पहले क्या है। सबसे पहला है Lakes due to river deposits, यानी कि जो रिवर डिपॉजिट्स कर रही हैं उसके थ्रू। A river may shorten its course during a flood by cutting across its meandering loops, leaving behind a horseshoe shaped channel as an oxbow lake. ठीक है, और इस तरीके के लेक कहां पर पाए जाते हैं? जो हमारा लोअर मिसिसिपी रिवर है यूएसए में, उसके फ्लड प्लेन्स में, and in the Rio Grande in Mexico. यहां पर क्या लिखा गया है, अगर इस लाइन को आप पढ़ना चाहें या आप इस लाइन को अगर समझ गए हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज मैं इसको समझाऊंगा कि इस तरीके के जो मींडर्स वगैरह फॉर्म होते हैं, ठीक है ना, जब रिवर का इस तरीके का मींडरिंग कोर्स वगैरह होता है तो जिस समय फ्लड आता है उस समय क्या होता है कि यहां से नदी जो है, मतलब पानी ऐसे बह रहा है, जनरली कोर्स में पानी इस तरीके से बहेगा मींडर करते हुए, लेकिन जिस समय फ्लड आएगा तो ये पूरा का पूरा जो पानी है वो इस तरीके से ऐसे बहने लग जाएगा और यहां से जो ये रीजन है ये कट हो जाता है, ठीक, और यहां पर ये जो लेक बन जाएगा this is your oxbow lake. ठीक, ये जो इस तरीके का लेक बनेगा this will be an oxbow lake. Oxbow lake क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि जो ऑक्स होता है उसके बो, मतलब जो उसका सींग होता है उसकी तरह का शेप होता है, इसलिए इसका नाम दिया गया है ऑक्सबो लेक। ठीक है, हम लोगों ने रिवर कोर्स में इसको बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा है, तो यहाँ पर जो दिया गया उसका मतलब ये है, मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। चलिए आगे देखते हैं, Lakes due to marine deposits. ये तो रिवर डिपॉजिट्स की बात थी, अब कुछ मरीन डिपॉजिट से भी लेक बनता है। देखिए कैसे, the action of winds and waves may isolate lagoons along coast by building spits और बार्स। ठीक है, कि जो लगून्स बनते हैं उन लगून्स को जो है कि विंड्स और वेव्स क्या कर सकते हैं, आइसोलेट कर सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? स्पिट्स और बार्स। ठीक है, स्पिट्स और बार्स क्या होता है ये हम लोगों को पता है। ठीक है, ये हम लोगों ने पहले अपने physical geography कोर्स में देखा है, तो आई होप कि आप लोग अगर वहां से कोर्सेज को फॉलो करते हुए आ रहे हैं तो आपको ये चीजें पता होंगी कि स्पिट्स और बार्स क्या होता है। As these lagoons of shallow water are enclosed only by a narrow spit of land comprising mud, sand and shingle. Shingle क्या होता है? छोटे पेबल्स। ठीक है, they may drain away at low tide. ये क्या होगा कि ये शैलो होते हैं, तो इसलिए ऐसा हो सकता है कि जब लो टाइड हो तो ये उस समय ड्रेन अवे हो जाए, यानी कि जो इनका रीजन है वो खत्म हो जाए। ठीक है, they are commonly found off the deltas of large river such as the Nile and the Ganges. जो बड़ी नदियां हैं उनका यहाँ पर डेल्टा फॉर्मेशन होता है, वहां पर इस तरह की चीजें देखी जाती हैं, जैसे कि नाइल नदी है या फिर जो गंगा है हमारी वो। ठीक है, in East Germany and Poland lagoons are called hafs. East Germany में और पोलैंड में इस तरीके के जो लगून्स होते हैं उनको हैफ्स बोला जाता है। ठीक, strong onshore winds are capable of pushing coastal sand dunes landwards and these may enclose marshy lagoons. तो क्या होगा कि जो विंड है, ठीक है, या जो विंड है या जो वेव्स है वो थोड़ा सा क्या करेगी, जो सैंड ड्यून्स है यानी कि जो वहां पर रेत का एक तरीके से आप कहेंगे कि ढेर है कोस्टल एरिया में, ठीक है, तट में, उसको लैंडवर्ड पुश करेगी और उससे क्या होगा कि थोड़ा सा वहां पर पानी आ जाएगा। ठीक है, तो वहां पर एक मार्शी लगून से बन जाएंगे, मतलब एक तरीके से क्या है कि वहां पर दलदल सा थोड़ा सा जो है वो बन जाएगा। ठीक है, और इस तरीके के लगून जो है वो कहां पर पाए जाते हैं, वेल डेवलप्ड है in the lands of south west France. ठीक, चलिए आगे देखते हैं, lakes due to landslides, screes and avalanche. ठीक, लैंडस्लाइड मतलब भूस्खलन, स्क्रीज मतलब जो इस तरीके के लैंडस्लाइड से जो छोटे मोटे पत्थर नीचे आके कंकर वगैरह होते हैं उनकी तरफ से, और एवलांचेस मतलब होता है हिमस्खलन। ठीक है, जो बड़े बड़े ग्लेशियर्स अगर टूटते हैं तो उसकी तरह से जो मतलब जो कहते हैं हम हिल्स ऑफ ग्लेशियर, जो ग्लेशियर का पहाड़ है जब वो टूटता है तब उसको बोला जाता है हिमस्खलन या एवलांचेस। ठीक है, देखिए इस तरीके के जो Lakes बनते हैं they are known as barrier lakes. क्यों क्यों बोलते हैं इनको बैरियर Lakes? क्योंकि ये पानी का जो फ्लो है उसमें एक बैरियर बन की तरह काम करते हैं, एक बाधा रुकावट बनते हैं, इसलिए इनको बोला जाता है बैरियर Lakes. ठीक, लैंडस्लाइड्स और screes may block valleys so that rivers are dammed. यानी कि किसी नदी में, जैसे यहां पर नीचे देखिए डायग्राम दिखाया गया है कि ये कोई हिल स्लोप है, यहां से स्ट्रीम बह रही है। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा कलर कर लेते हैं ताकि हमें ये दिख जाए।
ये हिल स्लोप के ऊपर मान लीजिए ऐसे करके नदी बह रही है, ठीक। अब यहाँ पर क्या है कि एवलांच है या जो भी हुआ है ये, ठीक है, एवलांच है या लैंडस्लाइड हुआ है, उसकी वजह से यहाँ पर ये इस तरीके से पत्थर वगैरह जो है वो इकट्ठा हो गए। अब ऊपर से जो ये नदी आ रही है तो इसको क्या होगा कि यहाँ पर इसको पानी आगे ये जा नहीं पाएगी, तो ये ऐसे यहाँ पर पानी इकट्ठा हो जाएगा, तो यहाँ पर इस तरीके का जो ये लेक है ये बन जाएगा, ठीक। अब लेकिन इस तरीके का लेक जो है वो ज्यादा समय तक बना नहीं रहेगा। क्यों, क्यों नहीं बना रहेगा? क्योंकि इसमें क्या है, ऊपर से लगातार पानी आ रहा है तो काफी ज्यादा यहाँ पर प्रेशर बिल्ड हो जाएगा और थोड़े समय के बाद ये जो पोर्शन है आपका, ये वाला जो पोर्शन यहाँ पर दिखाया गया है मिट्टी वाला, एवलांचेस वाला, ये नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद फिर ये पानी यहाँ से इसके ऊपर से फ्लो करने लग जाएगा। तो इस तरीके का लेक आप समझ सकते हैं, it's a very very temporary lake, ठीक है, ये टेम्परेरी लेक है। यही चीज जो है मैंने आपको बताई, ये ऊपर लिखी गई है, इसको थोड़ा सा रीड कर लेते हैं क्या दिया गया है। सच Lakes are short lived, वही मैं बता रहा हूँ, शॉर्ट लिव्ड मतलब टेम्परेरी हो गए, because the loose fragments that pile across the valleys will soon give way under the pressure of water. वही बात है कि ऊपर से जैसे जैसे पानी इसमें इकट्ठा होता जाएगा तो उसका प्रेशर बढ़ेगा, और प्रेशर बढ़ेगा तो ये जो यहाँ पर इस तरीके के ऑब्स्टिकल्स वगैरह है, ठीक है, स्क्रीज, लैंडस्लाइड, एवलांचेस से जो भी ऑब्स्टिकल्स आए हैं इनके ऊपर ज्यादा प्रेशर पड़ेगा, और ये वैसे भी लूजली पैक्ड है, इनको कोई सीमेंट लगा के चिपकाया तो है नहीं, ठीक है, ये सिर्फ वहां पर इकट्ठा हुआ है, तो पानी के प्रेशर की वजह से ये नीचे चले जाएंगे, ठीक। When they suddenly give way the dammed water rushes down causing floods. अब इससे नुकसान क्या होगा कि पहले तो ये सीधे नॉर्मली जो स्ट्रीम थी वो अपने आप हल्के हल्के बह रही थी, तो इससे नीचे के जो एरिया थे, लो लाइंग एरियाज, वहां पर कोई भी नुकसान नहीं था। अब जब यहाँ पर इस तरीके का डैम बन गया, इस तरीके का लेक बन गया, तो क्या होगा कि एकदम से जैसे ही ये सारा का सारा यहाँ से ये मलबा हटेगा, ठीक है, तो ये एकदम से पानी नीचे जाएगा, और एकदम से पानी नीचे जाएगा तो वहां पर क्या आ जाएगी, बाढ़ आ जाएगी, ठीक है। और इस तरीके की बाढ़ जो है वो काफी ज्यादा नुकसानदायक ये लो लाइंग एरियाज के लिए होगी, यहाँ पर जान माल का काफी नुकसान इससे हो सकता है। इस तरीके के Lakes की जो एग्जाम्पल दिए गए हैं, that is your Lake Gormire in Yorkshire blocked by landslides and Ffynone Fach of in Snowdon blocked by screes, ठीक है। चलिए, तो ये आप दोनों टाइप के लेक समझ गए। जिस तरीके के डिपॉजिट्स की हमने बात करी, मरीन डिपॉजिट्स हो सकते हैं, they can be river deposits और they can be from the landslide screes और द एवलांचेस, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं lakes formed by human and biological activities, ठीक है। Man made lakes, man made lakes आप सभी लोगों को पता है, आर्टिफिशियल Lakes वगैरह बनाए जाते हैं, ठीक है। तो besides the natural lakes, man has now created artificial lakes by erecting a concrete dam across a river valley so that the river water can be kept back to form reservoirs, ठीक है। इसका यूज जो है वो जनरली हम लोग देखते हैं कि हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट में इसका यूज होता है, ठीक है। बाकी रिक्रिएशनल पर्पसेस के लिए भी इसका यूज हो सकता है। तो मतलब ये एक तरीके का पूरा का पूरा इस तरीके का जो, अ, कंक्रीट स्ट्रक्चर बना के, बड़ा सा कंक्रीट डैम बना के वहां पर पानी इकट्ठा किया जाता है, तो that is becomes your reservoir. जैसे यहाँ पर ये डायग्राम में दिखाया भी गया है, ठीक है ना, कि इस तरीके का यहाँ पर कोई रिवर है और यहाँ पर इस तरीके का डैम बना दिया गया है और इससे क्या है कि ये जो नदी आ रही थी यहाँ पर पूरा का पूरा ये रिजर्वायर बन जाएगा ऐसे करके, ठीक है। इसके बाद अगला देख लीजिए। अच्छा, इसमें कुछ एग्जाम्पल भी दिए गए हैं कि among such man made lakes the most imposing is Lake Mead above the Hoover Dam on the Colorado River of USA, ठीक है। इसके बाद एनिमल्स द्वारा लेक बनाने की जो प्रोसेस है ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। एक एनिमल का नाम यहाँ पे दिया गया है, that is your beavers, ठीक है। beaver जनरली तो जो है ये अगर हम इसकी बात करें तो ये रोडेंट है। रोडेंट क्या होता है? जो कुतरने वाले होते हैं, यानी कि जैसे कि चूहा, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है। अगर आप इसको जाके इंटरनेट पर ढूंढेंगे तो आप देखेंगे ये काफी बड़ा है। जैसे यहाँ पर लिखा गया है कि animals like beaver are particularly interesting, तो ये वाकई में बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। इसकी मैं आपको अगर बात बताऊं तो ये बड़े से बड़ा जो पेड़ होता है, ठीक है, जो मो-, जो मोटे से मोटा जो पेड़ होता है जिसका तना काफी मोटा होता है, ये उसको भी अपने दांत से पूरा का पूरा गिराने की क्षमता रखता है। ये उसको बहुत ही आराम से, बहुत ही पेशेंस के साथ उसको थोड़ा थोड़ा कुतरता रहता है और कुतरने के बाद उसको ये आधे से ज्यादा काट देता है पेड़ को, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होगा कि पेड़ जो है वो जब विंड आएगी, जब तेज हवा चलेगी तो वो पेड़ अपना आप गिर जाएगा। जैसे मान लीजिए ये पेड़ है तो ये क्या करेगा कि इस पेड़ को ऐसे करके यहाँ से ऐसे कुतरेगा, ठीक है, धीमे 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 करके इतना कुतर देगा इतना, तो ये पेड़ फिर केवल इतना बच जाएगा। और बाकी अगर इसमें कभी तेज विंड आएगी, बड़े से पेड़ होंगे, तो ये फिर पेड़ इस तरीके से यहाँ से नीचे गिर जाएगा, ठीक है। ये काफी एक इंपॉर्टेंट जो है एनिमल है इस तरीके का, है होने को रोडेंट फैमिली का है लेकिन थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, उसके बाद जो ये पेड़ गिरते हैं उन पेड़ को ये छोटे मोटे पेड़ के जो तने वगैरह है उनको उठा के ले जाते हैं, ठीक है। ये उसमें फिर क्या कहते हैं, जो मिट्टी, जो मिट्टी आई होती है, जैसे अब नदी होगी, ठीक है, नदी में लेक, लेक बन रहा है तो वहां पर क्या होगा कि नदी अगर बह रही है तो उसमें नीचे सेडिमेंटेशन वगैरह होगा, ये उस सेडिमेंटेशन को उठा के ले जाते हैं, उस तरीके से पूरा मतलब सीमेंटिंग का जैसे काम करते हैं वैसे किया जाता है, लॉग्स फंसाते हैं लकड़ी के। तो ये काफी मतलब बिल्कुल एक बढ़िया करके जो आप, अ, डैम होता है, ठीक है, मतलब जितने भी ये कैपेसिटी में डैम बना सकते हैं उतना ये बिल्कुल बढ़िया डैम बनाते हैं, ठीक है। तो आप जाके एक बार इसको इंटरनेट में जरूर देखिएगा कि how does beaver make the dam, या फिर आप सिर्फ beaver भी अगर सर्च करेंगे तो वहां पर भी आपको सबसे इंटरेस्टिंग इसकी चीज यही है कि ये किस तरीके से डैम्स बनाते हैं, वो आपको वहां पर वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। काफी इंटरेस्टिंग वो वीडियो है, आप लोग जरूर जाके उसको देखिएगा एक बार, ठीक है। सिर्फ beaver सर्च करिएगा, आपको ये डैम किस तरीके से बनाते हैं वही चीज वहां पर दिखाई देगी। तो they live in communities and construct dams across the rivers with timber, ठीक है। लकड़ी से ही मैंने बताया किस तरीके से लकड़ी वगैरह लेके आते हैं, ये पूरा का पूरा पेड़ काट सकते हैं, कम्युनिटीज में रहते हैं और इनकी जो पूरी की पूरी फैमिली होती है, ठीक है, वो सभी जो है इस काम में हिस्सा लेते हैं, सभी इस काम में पार्टिसिपेट करते हैं ऑफ डैम मेकिंग। और इस तरीके के जो beaver dams होते हैं they are quite permanent and are found in North America. Example the Beaver Lake in Yellowstone National Park of USA. Yellowstone National Park की बात हम लोगों ने एक दिन और भी की थी, जहां पर हम लोग बात कर रहे थे अबाउट द गीजर, है ना, जहां पर हम लोगों ने ओल्ड फेथफुल की बात की थी, ओल्ड फेथफुल गीजर की, है ना। तो वहीं पर यहाँ जो है एक इस तरह का beaver लेक भी देखने को मिलता है, ठीक। इसके बाद यहाँ पर कुछ अदर टाइप ऑफ Lakes की बात की गई है कि these include ornamental lakes, specially made to attract tourist. Example lake gardens, Kuala Lumpur, Taiping lakes, ठीक है। मतलब ये बेसिकली इस तरीके के Lakes हैं जो बनाए जाते हैं, ठीक है, जो सुंदर बनाए जाते हैं ताकि वो पर्यटकों को लुभा सके, ठीक है, पर्यटन के लिए, टूरिज्म के लिए बनाए जाते हैं। Men's mining activities, example the tin mining in West Malaysia have created numerous lakes, ठीक है, माइनिंग एक्टिविटी से भी लेक बनते हैं। उसके बाद inland fish culture has necessitated the creation of many fishing lakes. काफी सारे Lakes वगैरह जो है वो फिश कल्चर यानी कि मछली पालन के लिए जिसको बोला जाता है, मत्स्य पालन के लिए, उसके लिए भी Lakes जो है वो बनाए जाते हैं, ठीक। तो ये तो सारे के सारे Lakes की फॉर्मेशन वगैरह के बारे में बात हो गई। जिस टॉपिक को हमने कल स्टार्ट किया था वो आज यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद इसमें दिया गया है Lakes and Man, ठीक है, मतलब कि Lakes जो है वो हमारे लिए, ह्यूमैनिटी के लिए, मानव के लिए किस तरीके से सिग्निफिकेंट है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको। A careful examination of the lakes of the world will reveal their immense human significance in countries where they are found in abundance, जैसे कि फिनलैंड है, Canada, USA, Sweden and the East African states, जहां पर बहुत ज्यादा Lakes पाए जाते हैं। Together with other inland waterways have played a dominant role in the human, economic, social and cultural life of the people, ठीक है, यानी कि लोगों की जो आर्थिक जिंदगी है, जो उनकी सामाजिक जिंदगी है, उसमें ये जो है अपना रोल प्ले करते हैं। The pattern of settlement, commerce and communication is very closely related to the distribution of the water features. ये बात हमने पहले भी समझी है कि पानी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पानी अगर होगा किसी भी रीजन में तो उसके आसपास फिर आपको एग्रीकल्चर देखने को मिलेगा, उसके आसपास आपको ह्यूमन सेटलमेंट्स देखने को मिलेगा। तो इसलिए जो पानी का पूरा का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है, जो वाटर फीचर्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, उसी से सब चीज़ें जो है, सेटलमेंट होगा, कॉमर्स क्या तरीके का होगा, कम्युनिकेशन किस तरीके का होगा, ये सारी चीज़ें उस पर डिपेंड करती है, ठीक। तो इसके बाद हम यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं एक एक करके जो भी यहाँ पर फीचर्स दिए गए हैं या मेजर यूजेस ऑफ Lakes दिए गए हैं। सबसे पहला है मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, ठीक। लार्ज Lakes जैसे कि the Great Lakes of North America provide a cheap and convenient form of transport, ठीक है, इसको ट्रांसपोर्ट के लिए यूज किया जाता है for heavy and bulky goods, जैसे कि कोल यानी कि कोयला है, आयरन है, मशीनरी, ग्रेन्स एंड टिम्बर, ये इन सबका ट्रांसपोर्टेशन इसके थ्रू किया जाता है। The Great Lakes Saint Lawrence waterways penetrates more than 1700 miles into the interior, ठीक है, काफी लंबा है ये। They are thus used as the chief arteries of commerce, तो मतलब इनको कॉमर्स के लिए यानी कि हम कह सकते हैं वाणिज्य के लिए जो है यूज किया जाता है इस तरीके का ट्रांसपोर्टेशन वगैरह जो हमारे कॉमर्शियल चीजें हैं, ठीक है, यानी कि प्राइवेट नहीं है, कॉमर्शियल यानी कि इंडस्ट्रियल चीजों के लिए इसका जो है ट्रांसपोर्टेशन इसके थ्रू किया जाता है। It is estimated that the annual tonnage passing through the Sault Ste Marie Canal और the Soo Canal between Lake Huron and Lake Superior is greater than the combined annual tonnage of the Suez and the Panama canals, ठीक है। सुएज और पनामा कैनाल से इसका कंपैरिजन इसलिए किया गया है क्योंकि they are very one of the मोस्ट इंपॉर्टेंट सी रूट्स, ठीक है, या हम कहेंगे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स हैं ये, जिनके थ्रू पूरे के पूरे वर्ल्ड में जो है ट्रेड किया जाता है। पनामा कैनाल आप लोगों को पता होगा, जहां पर अटलांटिक और पैसिफिक ओशन है, बीच में जो सेंट्रल अमेरिका का रीजन है पनामा जहां पर कंट्री है उसके बीच में इस तरह की कनाल बनाई गई है। और स्वेज कैनाल अगर आप लोग जाके देखेंगे तो आपको ऊपर दिखाई देगी जो हमारा अफ्रीका का पार्ट और जो एशिया का पार्ट है उसके बीच में जहां पर मेडिटेरेनियन सी और जो रेड सी से मिलता है, that is your Suez canal, ठीक है। इसको लेकर हम लोगों ने अपने ज्योग्राफी के कोर्सेज में अच्छे से बात भी की है, जिस तरीके से हमारी पनामा कैनाल, स्वेज कैनाल में जो लॉक सिस्टम वगैरह है उनको भी लेकर हम लोगों ने अच्छे से बात की है, ठीक है, कि जिस तरीके से चीज़ें हैं। तो ये वही यहाँ पर बोला गया है कि जो टनेज कैपेसिटी है, मतलब एक तरीके से हम बात करें कि इन Lakes की जो सिग्निफिकेंस दिखाई गई है कि ये कम्युनिकेशन में या ट्रांसपोर्टेशन में कितना ज़्यादा यूज होते हैं, कि इनकी जो टनेज कैपेसिटी है, टनेज कैपेसिटी का मतलब होता है कि कितना इनके थ्रू जो है सामान ट्रेवल कर रहा है, ठीक। तो एनुअल टनेज जो है इस तरीके की जो कैनाल्स वगैरह यहाँ पर दी गई है उनकी सुएज कैनाल और पनामा कैनाल से भी ज़्यादा है, ठीक। इसके बाद इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात कर लेते हैं। Early settlements and town sites were very much influenced by the presence of lakes, ठीक है। जो पुराने सेटलमेंट्स हुआ करते थे, जो टाउन्स हुआ करते थे, वो Lakes की प्रेजेंस से बहुत ज्यादा क्या होते थे, प्रभावित होते थे, इन्फ्लुएंस होते थे। Lakes are an even more decisive factor when they are drained by large river with outlets to the sea, ठीक है। और Lakes जो है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जब वो बड़ी नदियों के द्वारा ड्रेन किए जा रहे हो, ठीक है, जिनका आउटलेट कहाँ है, सी पे। The Great Lakes Saint Lawrence waterways were responsible for the development of the interior wheat farms and lake side industries, ठीक है। वही मैं बता रहा हूँ कि जहां पर पानी वगैरह होगा वहां पर क्या है कि इस तरीके के वीट फार्म्स वगैरह बने हैं, लेक साइड इंडस्ट्रीज वगैरह बनी है। Then raw materials, minerals and fuels were economically handled and assembled in the homes. ये होम्स आपका जो होम घर है वो वाला होम नहीं है, इसका मतलब क्या है, ये होम्स डिस्ट्रिक्ट है, that is Lake Huron, Ontario, Michigan, Erie and Superior. पूरी की पूरी यूएस की बात यहाँ पर की गई है, which has since become one of the greatest industrial districts of the world, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट बन चुके हैं। Similarly lakes Poyang, Dongting and other lakes of the central Yangtze basin have greatly assisted in the commercial and industrial development of Wuhan, that is Wuchang, Hengyang and Hankou, ठीक है। वुहान को तो सभी लोग अब जानते ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके के Lakes का यूज होता है। इसके बाद वाटर स्टोरेज, वाटर स्टोरेज कैसे देखिए, lakes of either natural और artificial origin are vital sources of domestic water supply to surrounding towns and industrial cities, ठीक है। इस तरीके के जो आर्टिफिशियल Lakes हैं, नेचुरल Lakes हैं, इनके थ्रू घरों में जो है पानी की सप्लाई होती है, ठीक है। वाटर सप्लाई जो है डोमेस्टिक सप्लाई टाउन्स में, सराउंडिंग जो आसपास के टाउन्स हैं, जो इंडस्ट्रियल सिटीज है वहां पर, जैसे कि लेक ब्रिटेन जो है Thirlmere supplies water to Manchester, Loch Katrine to Glasgow, Lake Vyrnwy to Liverpool, the Okhla reservoir supplies to Delhi and the Vaitarna, Vihar and Tulsi lake supply to Bombay. ठीक है, इस तरीके के जो है आसपास के शहरों में इस तरीके का पानी का जो है वितरण या डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो होता है। इसके बाद हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के लिए भी Lakes का यूज होता है, ये तो ऑब्वियसली बात है, आप लोगों को पता भी होगा। In the mountainous districts lakes और manmade reservoirs are used to furnish a good head of water to generate hydroelectric power. Head of water का मतलब होता है कि पानी की हाइट इकट्ठा करनी है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर को कैसे जनरेट किया जाता है, उसमें टरबाइन चलानी पड़ती है और टरबाइन की जो ब्लेड्स हैं उसके ऊपर आपको काफी हाइट से जो है पानी फ्लो कराना पड़ता है, क्योंकि उसमें एक तरीके से हम अगर थोड़ा बहुत अगर किसी को साइंस का या इंजीनियरिंग का आइडिया है तो वहां पर उन लोगों को ये चीजें पता होंगी कि there is kind of energy, mechanical energy होती है जिसमें पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी होती है। ठीक है, तो पोटेंशियल एनर्जी का एनर्जी वो होती है जो हाइट के कारण होती है और काइनेटिक एनर्जी वो होती है जो मोशन के कारण होती है। ठीक, तो यहां पर बेसिकली क्या होता है, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर का जो कंसेप्ट है वो ये है कि potential energy of the water is converted into the kinetic energy of the turbine blades. ठीक, तो इसीलिए ये हेड की जरूरत जो है पड़ती है, यानी कि ज्यादा हाइट तक का पानी चाहिए, उसको अगर हम टरबाइन के ऊपर डालेंगे तो क्या होगा, potential energy will be converted into mechanical energy, और जितना ज्यादा हेड होगा उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी होगी, और जितनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी होगी उतनी ज्यादा ही वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी, क्योंकि हमें पता है कि energy is neither created nor destroyed, it can only be transformed from one form to the other. तो पोटेंशियल का कन्वर्जन यहां पर होगा काइनेटिक में, जितनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी होगी उतनी ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी, और जितनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी होगी वो कहां से आएगी, जितना ज्यादा हेड होगा। तो इसीलिए यहां पर बोला गया है कि गुड हेड ऑफ वाटर। ठीक, नेचुरल Lakes जो है वो प्रेफर किए जाते हैं to artificial reservoirs because the volume of water that flows from them varies very little throughout the year. ठीक है, नेचुरल Lakes जो है उनको ज्यादा वरीयता दी जाती है या उनको ज्यादा प्रेफर किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनमें से लगभग लगभग क्या होता है कि सालाना तौर पर, यानी कि साल भर अगर हम बात करें तो लगभग उसमें से बराबर पानी जो है वो आता है, वेरिएशन जो है वो बहुत कम है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है, the Niagara river flowing from Lake Erie to Lake Ontario has a very regular supply of water for its power station. ठीक, मतलब उसमें से पानी जो है लगातार जाएगा, और पानी अगर रेगुलर सप्लाई होगी तो उससे क्या फायदा है, उससे यह फायदा है कि बराबर इलेक्ट्रिसिटी बन पाएगी। मतलब ऐसा नहीं होगा कि कभी अगर इलेक्ट्रिसिटी बन रही है कभी पानी नहीं है तो फिर टरबाइन नहीं चल पाएगी, तो फिर इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनेगी, तो ये चीज़ नहीं होगी, इरेगुलरिटी वहां पर नहीं आएगी। लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे एक और दिया गया है, that is your Catawba river in the Carolinas which does not flow from a lake has very little water during the dry season. अब ये जो है ये इस तरीके की रिवर है जो किसी लेक से फ्लो नहीं करती, तो इसमें ड्राई सीजन में जो है पानी बहुत कम है।
क्योंकि एक तरीके से आप कह सकते हैं फिर ये रेन फेड होगी, यानी कि इसमें जब बारिश होती है तब पानी होगा और जब ड्राई सीजन है तो इसमें पानी नहीं है। तो इस वजह से क्या दिक्कत होगी कि इस तरीके के रिवर पर आप जो है डिपेंड नहीं कर सकते। किसके लिए? हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के लिए, क्योंकि जिस समय बारिश है, मतलब जिस समय उसमें पानी है तो ठीक है बिजली पैदा हो जाएगी, जिस समय पानी नहीं है उस समय क्या करेंगे। तो इसकी वजह से फिर प्रॉब्लम यह है कि इसके ऊपर रिलाई करके इंडस्ट्रीज वगैरह सेटअप नहीं की जा सकती। तो यही चीज यहाँ पर लिखी गई है कि cotton mills have been forced to close down during the period of drought due to insufficient water supplies to run the mills. ठीक है, क्योंकि वाटर सप्लाईज थी नहीं तो उससे क्या हुआ कि पानी वैसे भी नहीं था, और दूसरी चीज ये है कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं हो पा रही थी, तो इसलिए इसको फिर बंद कर दिया गया। The Aswan Dam on the Nile in Egypt and the Lloyd Barrage on the Indus at Sukkur suffers from similar defects. तो इस तरह की चीजें जो है वो और जगह को भी देखने में मिलती है। The Abu Bakr Dam of the Cameron Highland supplies much hydroelectricity for central west Malaysia. तो वही बात है, जहां पर पानी की रेगुलर सप्लाई है वहां पर इस तरीके के डैम्स वगैरह काफी ज्यादा सक्सेसफुल है, और जहां पर नहीं है, जहां पर इरेगुलर वाटर सप्लाई है या पानी जो है वो रेन फेड है, जो रेन फेड रिवर्स है या रेन फेड Lakes है, तो वहां पर फिर इस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो आएंगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एग्रीकल्चरल पर्पस। एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए कैसे, देखिए as mentioned earlier most lakes will eventually be eliminated and when they dry up their former beds are covered with thick layers of fertile alluvium. हमने कल बात की थी कि Lakes जो है, अगर हम इसको ओवरऑल बात करें in the term of geological time period, तो लेक आर्ट कैसे हैं, लेक टेम्परेरी है, दे आर टेम्परेरी। ठीक, अब टेम्परेरी क्यों है, मैंने आपको बताया था कि क्या होगा, उनके ऊपर सिल्टेशन होगा, यानी कि नदियां वगैरह जो भी सिल्ट लेके आ रही हैं वो उनके ऊपर जमा होगा, सेडिमेंटेशन होगा, तो उनका जो बेड है वो पूरा का पूरा क्या होगा, भर जाएगा। ठीक, और किससे भरेगा, जो फर्टाइल एल्यूवियम है उससे। तो इससे क्या होगा कि अब एल्यूवियम फर्टाइल है, ऑब्वियस सी बात है, तो वो बनाएंगे क्या, they make excellent agricultural land like the fertile Vale of Pickering in Yorkshire और the rich Red River Valley of Canada, which was in fact the former site of Lake Agassiz. इस तरीके का वहां पर कोई लेक हुआ करता था और आज की डेट में क्या है कि वहां पर इस तरीके का फर्टाइल लैंड वगैरह जो है वो बन चुकी है। ठीक, इसके बाद modern multipurpose dams besides generating hydroelectric power supply also supply water for irrigation. ठीक है, अब जो ये हम बात कर रहे थे हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर सप्लाई के लिए जो डैम बनाया जाता है, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट, तो उसमें पानी एक तो डैम के लिए तो है ही है, मतलब बिजली तो पैदा करेगा ही वो, और साथ साथ जो है उसका पानी इरिगेशन पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे दिया गया है the Sennar dam on the Blue Nile in Sudan, the Burrinjuck dam in the Murrumbidgee in Australia and the Hirakud dam on the Mahanadi in India. ठीक है, हीराकुंड डैम को इसने मध्य प्रदेश लिखा हुआ है, क्या ये सही है आप मुझे बताएंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग पहले इंडिया के बारे में, नदियों के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। महानदी नदी हमें पता है कि महानदी एक ऐसी नदी है जो उड़ीसा के रीजन में ज़्यादा बहती है, तो आप मुझे बताएंगे क्या हीराकुंड डैम मध्य प्रदेश में है, क्या इस बुक में सही लिखा गया है या नहीं लिखा गया है, ठीक है, ये आप मुझे ज़रूर बताएंगे क्योंकि चीज़ें हम लोग पहले से डिस्कस करते चल रहे हैं। हालांकि इस बुक का कोर्स अलग चल रहा है, लेकिन आप लोग एनसीईआरटी भी ज़रूर पढ़े हैं पहले, तो आप लोगों को चीज़ें जो है वो बिल्कुल क्लियर है और आप लोग इस स्थिति में हैं कि आप मुझे इस सवाल का जवाब बता सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Regulating river flows. A river with large lakes in its basin seldom experiences serious floods और लैक ऑफ वाटर। यानी कि कोई भी अगर नदी जो है, अगर उसके रास्ते में कहीं पर कोई बड़ा सा तालाब पड़ता है तो उस पर कभी भी आप देखिएगा कि बाढ़ नहीं आएगी और उसमें कभी पानी की कमी भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जिस समय हैवी रेन हो रही है तो उस समय क्या करेगा वो लेक जो है वो एक्सेस वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक। तो उससे क्या होगा कि lake reduces the effect of serious flooding down stream, तो उससे क्या है कि नीचे के एरिया में बाढ़ वगैरह नहीं आएगी। और जिस समय ड्राई सीजन होगा उस समय वो एक्सेस वाटर को रिलीज कर देगा ताकि रिवर का जो स्टडी फ्लो है वो मेंटेन रहे, यानी कि रिवर में पानी की कमी ना आए। Because lake retain part of the sediment load, rivers leaving lakes have clear water. एक और फायदा है कि अगर रास्ते में कोई इस तरीके का लेक पड़ता है तो उसमें क्या है कि जो सेडिमेंट रिवर लेके आ रही है थोड़ा बहुत वो सेडिमेंट जो है लेक में भी सेटल डाउन हो जाएगा। तो उससे क्या है कि जो इस तरीके की रिवर है जो लेक के पार करके निकल रही है उसका पानी भी थोड़ा सा कैसा होगा, साफ होगा। Lakes that have such functions include the Poyang and Tungting on the Yangtze Kiang, the Tonle Sap on a tributary of the Mekong, the Lake Constance on the Upper Rhine. ठीक है, ये एग्जाम्पल दिए गए हैं जहां पर इस तरह के फिनोमेना देखने को मिलते हैं। और जहां पर इस तरीके के Lakes अवेलेबल नहीं है and flooding is a serious problem और फ्लड की समस्या बहुत ज्यादा आती है, तो वहां पर आर्टिफिशियल रिजर्वायर्स जो है वो बनाए गए हैं, जैसे कि the Hoover Dam on the river Colorado and the Bhakra Nangal Dam on the Sutlej in India. ठीक, चलिए इसके बाद आगे देख लेते हैं मॉडरेशन ऑफ क्लाइमेट। ये मॉडरेशन ऑफ क्लाइमेट वैसे मुझे समझाने की जरूरत आप लोगों को नहीं है, क्योंकि पहले हम लोग ये चीजें बात कर चुके हैं और ये लोग ये चीज हम बहुत अच्छे से समझते भी हैं कि जहां पर भी पानी होता है वहां पर क्लाइमेट एक्सट्रीम नहीं होता। ठीक है, जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर हम कोस्टल रीजन की बात कर लें, अगर इंडिया की ही बात कर लें तो इंडिया में एक प्लेस आप ले लीजिए दिल्ली और दूसरी प्लेस आप ले लीजिए मुंबई। ठीक है, मुंबई आपको पता है कि समुद्र के पास है, तो वहां पर टेम्परेचर आप देखेंगे कि जो डायर्नल टेम्परेचर है वो भी बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता और जो एनुअल टेम्परेचर है उसमें भी बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। और सिमिलरली अगर हम दिल्ली की बात करें तो वहां पर एनुअल टेम्परेचर में बहुत ज्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है। ठीक है, ये चीज हमें पता है। तो यही चीज यहां पर भी लिखी गई है कि large and deep lakes which are heated more slowly than the land by day and cooled more slowly than the land by night. ठीक है, exercise an appreciable effect in moderating the climate of a region in the same way as ocean affects the adjoining land masses. वही है, जिस तरीके से ओशियंस इफेक्ट डालते हैं उसी तरीके से ये भी Lakes डालते हैं, बट शर्त यह है कि Lakes जो है वो थोड़ा सा बड़े होने चाहिए या फिर डीप होने चाहिए। यानी कि आप कहेंगे कि उन Lakes में पानी जो है वो ज्यादा होना चाहिए। अगर Lakes में पानी कम होगा, छोटे Lakes होंगे, तो उनसे फिर इस तरीके का मॉडरेटिंग इफेक्ट जो है वो नहीं आएगा। ठीक, अब जो वाटर इन द Lakes है वो क्या करेगा, वो एयर को, जो आसपास की जो एयर है उसको गर्मियों में ठंडा कर देगा by absorbing part of the heat, और सर्दियों में वो उसको गर्म कर देगा बाय रिलीजिंग द हीट। ठीक है, जैसे एग्जांपल के तौर पे दिया गया है, the eastern shores of Lake Erie, Ontario and Huron have a much milder winter than those of the west. ठीक, यानी कि वेस्ट साइड में जो इसके जगह है वहां पर सर्दियां काफी ज्यादा एक्सट्रीम होती है, और जो इसके ईस्टर्न साइड में लेक है उसकी वजह से, मतलब ईस्टर्न साइड में जो भी जगह है वहां पर विंटर्स काफी माइल्ड होते हैं, यानी कि वहां पर बहुत ज्यादा सर्दी नहीं पड़ती। Because of the oncoming breezes are warm and early frost are minimise. ठीक है, this part of the lake peninsula is therefore important for grapes and fruit farming. इसके बाद large lakes like Lake Michigan and the Caspian Sea also exert a slight influence on the cloudiness and precipitation of the region. ठीक है, क्लाउडीनेस और प्रेसिपिटेशन पे भी कैसे असर पड़ेगा कि अगर मान लीजिए कोई ऐसा रीजन है जहां पर पानी ज्यादा है तो वहां पर क्या होगा, इवेपोरेशन ज्यादा होगा, और इवेपोरेशन ज्यादा होगा तो जो ऊपर की तरफ को जो विंड जाएगी उसमें ज्यादा पानी होगा, तो ऊपर जाके जब उसका टेम्परेचर कम होगा तो वहां पर प्रेसिपिटेशन ज्यादा होगा। ठीक है, their large expanse of water acts almost like part of the ocean and helps to precipitate atmospheric moisture into the rain. ठीक है, the leeward side of the Lake Michigan records a little more precipitation than the windward side, though the actual amount is often not easily noticeable. ठीक है, यानी कि ज्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा सा विंडवर्ड साइड में बारिश कम है, लीवर्ड साइड में जो है वो थोड़ा सा ज्यादा है। और वो क्यों है, वो इसीलिए दी गई है क्योंकि यहाँ पर जो है इस तरीके के जो वाटर बॉडीज है उनका इफेक्ट है। Small lakes have practically no effect at all on either temperature और रेनफॉल। तो यही मैं आपको पहले बता रहा था कि इस तरीके के मॉडरेटिंग इफेक्ट वगैरह के लिए या टेम्परेचर पे मॉडरेटिंग इफेक्ट हो या फिर रेनफॉल पे जो इफेक्ट हो उसके लिए Lakes का साइज थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, Lakes थोड़ा सा बड़े और डीप होने चाहिए। अगर छोटे Lakes होंगे तो उन पर फिर इन चीजों का इस तरीके का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक, इसके बाद Lakes जो है they also act as a source of food. कैसे? Many large lakes have important supplies of protein food in the form of fresh water fish. ठीक है, फ्रेश वाटर फिश वगैरह वहां से मिल जाती है, जैसे कि sturgeon is commercially caught in the Caspian Sea, salmon and sea trout in the Great Lakes and the Tonle Sap in Cambodia. Fishing is a leading occupation. ठीक है, तो फिशिंग वगैरह करके जो एमेच्योर फिशरमैन होते हैं have found fishing in lakes and rivers are most rewarding pastime. Amateur fisherman मतलब जो शौक से, आप देखते हैं कि कुछ लोग शौक से जाके या कुछ लोग जो मछुआरे नहीं हैं, जो प्रोफेशनल फिशरमैन नहीं है, वो लोग जाके इस तरीके के जो पास टाइम वगैरह, मतलब अपना टाइम पास करने के लिए, आप कहें कि रिक्रिएशन एक्टिविटी के लिए भी फिशिंग करते हैं। In many countries artificial lakes have been created for inland fish breeding. This is particularly important in China and Japan. ठीक है, तो ये आर्टिफिशियल Lakes वगैरह भी बनाए जाते हैं, वहां पर भी इस तरीके की फिश ब्रीडिंग वगैरह जो है वो की जाती है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सोर्स ऑफ मिनरल्स, यानी कि लेक से हमें कुछ मिनरल्स भी मिलते हैं। Salt lake provide valuable rock salt. ठीक है, जैसे कि डेड सी की अगर हम बात करें तो हमने बात की थी कल कितना ज्यादा वो सैलाइन है। ठीक है, तो उसकी हाई सैलिनिटी की वजह से उसके पानी को इवेपोरेट किया जाता है और उससे क्या बनाया जाता है, common salt, which is most indispensable for human wellbeing. हमें पता है कि नमक की जरूरत तो सभी लोगों को है, तो वहां से नमक हमें मिल जाता है। Then we have borax is mined in the salt lakes of the Mojave desert. जो मोहावे डेजर्ट है वहां से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, बोरेक्स। ठीक है, वहां से बोरेक्स निकलता है। Gypsum is mined in Cheshire and the Stassfurt, a small distance from Berlin, is so rich in potash and other chemical deposits that they have given rise to a wide range of chemical industries. यानी कि इन जगहों से जो है इतना ज्यादा केमिकल निकलता है कि केमिकल इंडस्ट्रीज वहां पर सेटअप की जा चुकी है। In both these areas the salts are obtained from deposits formed in a earlier geological period. यानी कि पहले के समय में कोई इस तरीके का डिपॉजिट वगैरह बना है अर्लियर जियोलॉजिकल टाइम में, और वहां से अब इस तरीके का सॉल्ट वगैरह जो है वो मिल रहे हैं। इसके बाद टूरिस्ट अट्रैक्शन या हेल्थ रिजॉर्ट्स के केस में भी जो है इसको यूज किया जाता है। Some of the world's best frequented holiday and health resorts are located on lake sites, जैसे कि Lake Geneva, Lake Lucerne, Lake Lugano, Lake Como, Lake Placid, Lake Venier, Lake Vetter, the English Lake District and the Taiping Lakes, and the glacier formed lakes of the Alps have made the tourist industry a national occupation of the Swiss. ठीक है, तो इस तरीके के Lakes के आसपास जो है टूरिस्ट प्लेसेस रहती हैं। ठीक है, हेल्थ रिजॉर्ट्स वगैरह रहते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कुछ स्पा सेंटर्स वगैरह खुले होते हैं या इस तरीके के कुछ रिजॉर्ट्स वगैरह जो है वो रहते हैं, जिसको बोला जाता है रिजुविनेटिंग हेल्थ रिजॉर्ट्स या रिजुविनेटिंग हेल्थ सेंटर्स। तो इस तरीके के ज़्यादातर सेंटर जो है वो हिल्स, ये जो आपके Lakes हैं उन्हीं के आसपास बनाए जाते हैं, और वहां पर एक तरीके से आप कह सकते हैं कि टूरिस्ट स्पॉट बहुत बढ़िया है और काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट को ये साल भर जो है अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इसी के साथ ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। काफ़ी आसान चैप्टर था ऐसा जिसमें कुछ था नहीं। अब हमारे सिर्फ और सिर्फ इस पार्ट के, जो इस बुक का पार्ट वन है, उसको हम लोग तीन चैप्टर हमारे बचे हुए हैं, टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, उसको हम लोग बहुत जल्द कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन हो सकता है कि हम लोग पार्ट सेकंड जो इस बुक का है उसको अभी इमीडिएटली स्टार्ट ना करें। ठीक है, क्योंकि from the past quite a long time इस बुक का या जो सीरीज ये चल रही है इसमें बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स आप लोगों का हमें नहीं मिल रहा है। हालांकि ये बुक जो है आप लोगों की ही भारी डिमांड पर जो है स्टार्ट की गई थी, लेकिन I am very sorry to say कि हो सकता है कि हम इस कोर्स को पार्ट वन से आगे फ़िलहाल ना बढ़ाएं, ठीक है। अगर आप लोगों की डिमांड अच्छी होगी तो it may be resumed any time, but अभी के लिए फ़िलहाल मतलब जो हम कंटिन्यूस फ्लो हमारा चल रहा है कि हम लगातार आपको छः दिन इस बुक को कवर करवा रहे हैं, तो हो सकता है कि पार्ट वन के बाद हम थोड़ा सा इसमें ब्रेक आप लोगों को ज़रूर दें, क्योंकि I don't know, जब आप लोगों के डिमांड पर इस बुक को स्टार्ट किया गया था तो we were very much hopeful कि it will give good results both for you and both for us, but unexpectedly ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। और I don't know कि आप लोगों ने ज़्यादा आई थिंक कि पसंद नहीं की, या आप लोगों को चीज़ें पसंद नहीं आई, या आपको पढ़ाया हुआ पसंद नहीं आया, I don't know, never any one of you share the feedback. आप लोगों से किसी ने कोई फीडबैक भी ऐसा शेयर नहीं किया, बट हो सकता है कि इसको अभी हम फिलहाल आगे ना बढ़ाएं, ठीक है। अगर आप लोगों की डिमांड होगी तो फिर उसको देख के फिर एज एंड व्हेन जो भी सिचुएशंस बनेंगे उसके उसको लेके ही फिर आगे का डिसीजन लिया जाएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल तो अभी हमारे तीन चैप्टर बचे हुए हैं, उसके बाद की ये बात है, तो तीन चैप्टर को हम लोग कोशिश करेंगे कि सात आठ नौ लेक्चर में मैक्सिमम जो है कवर कर दें, यानी कि हो सकता है कि इस मंथ के एंड होने तक या फिर नेक्स्ट मंथ के एक दो दिन में हम लोग इस जो पहला पार्ट है बारह चैप्टर तक का उसको तो कवर कर देंगे, ठीक है। चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप वहां पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इस पूरी की पूरी वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं। साथ ही चैप्टर वाइज नोट्स और क्विजेस भी जो है वो बहुत जल्द अपडेट कर दिए जाएंगे। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अगर आप कोर्स परचेस करने संबंधी कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें या कुछ बताना चाहें तो उसके लिए आप हमें इस ईमेल आईडी के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, लिंक्डइन पर और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।